जय माता दी दोस्तों, आप सभी को आने वाले नवरात्रि की ढेरों शुभकामनाएं। माता रानी की कृपा आप पर और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए माघ मास में आने वाली नवरात्रि, जिसे कि Gupt Navratri भी कहा जाता है, उसकी बहुत ही सरल पूजा विधि लेकर आई हूँ। तो देखिए, शक्ति की साधना का सबसे बड़ा पर्व होता है नवरात्रि और शास्त्रों के अनुसार सनातन धर्म में कुल चार तरह के नवरात्रि होते हैं, जिसमें चैत्र मास के नवरात्रि, शारदीय नवरात्रि, ये दोनों जो होते हैं इन्हें प्रकट नवरात्रि बोला जाता है। और इसके अलावा दो गुप्त नवरात्रि होते हैं, जो कि एक माघ मास में आता है और दूसरा आषाढ़ मास में। तो देखिए, पूजा विधि जो होती है वो गुप्त नवरात्रि की और प्रकट नवरात्रि की बिल्कुल एक जैसी होती है, लेकिन गुप्त नवरात्रि के कुछ विशेष नियम होते हैं जो मैं आपको आगे बताती जाऊंगी। तो देखिए, पूजा के लिए यहाँ पर मैंने अलग से चौकी लगाई है, उसके ऊपर लाल रंग का वस्त्र बिछाया है। आप लाल या पीला इस रंग का वस्त्र बिछाएं। और इसके साथ ही चावलों से यहाँ अष्टदल कमल की आकृति बनाकर उसके ऊपर मैं कलश की स्थापना कर रही हूँ, क्योंकि देखिए कलश की स्थापना करना अत्यंत श्रेष्ठ माना जाता है। तो जिस प्रकार हम प्रकट नवरात्रि में माता के नौ स्वरूपों का पूजन करते हैं, ठीक उसी प्रकार गुप्त नवरात्रि में भी माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की आराधना के साथ साथ दस महाविद्याओं की भी उपासना की जाती है। तो देखिए, यहाँ पर इस तरह से मैंने एक पीतल का कलश लिया है, उसके कंठ पर मोली बांध ली है और रोली से यहाँ पर स्वास्तिक बना लिया है मैंने। और अब इस कलश को हमें कंठ तक साफ जल से भर लेना है और इस जल में आप गंगा जल भी जरूर मिला लें। और इसके साथ ही हल्दी की एक गांठ, सुपारी, सिक्का, रोली, चंदन, अक्षत, ये सभी सामग्री हम डाल लेंगे। अगर आपके पास हल्दी की गांठ ना हो तो आप हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं। और इसके बाद देखिए, यहाँ पर मैंने आम के पत्ते लिए हैं। आप सात, पाँच, नौ, ग्यारह इस संख्या में आम के पत्ते लें। और यहाँ एक आम के पत्तों का बंच लिया है मैंने और उसे चंदन और रोली से टीक लिया है। और इसके बाद अब हमें एक जटा वाला पानी वाला नारियल लेना है। आप हिला कर देख लीजिए, उसमें पानी होना चाहिए, सूखा नारियल नहीं, हमें पानी वाला नारियल स्थापित करना है। और इसके बाद नारियल पर हम एक चुनरी लपेट देंगे। आप चुनरी भी लपेट सकते हैं या लाल वस्त्र भी लपेटा जा सकता है। और इसके ऊपर कलावे को भी मैंने लपेट दिया है, जिससे कपड़ा जो है वो व्यवस्थित रहे। और इसके साथ ही देखिए, आप नारियल को या तो अपनी ओर मुख करके रखें या ऊपर की ओर मुख करके भी रखा जा सकता है, दोनों ही विधियां एकदम सही हैं। अब कलश स्थापना के बाद एक पान के पत्ते पर हम गणपति जी की भी स्थापना कर लेंगे। आप पान के पत्ते की जगह पर अक्षत या फूलों का आसन देते हुए भी गणपति जी की स्थापना कर सकते हैं। और इसके बाद फूलों का आसन देते हुए माँ दुर्गा की प्रतिमा है मेरे पास, तो मैं उन्हें स्थापित कर लूँगी। आप प्रतिमा की जगह पर फ़ोटो की भी स्थापना कर सकते हैं, जो भी हो आपके पास। और देखिए, एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगी, अगर आपको आम के पत्ते ना मिले कलश के लिए तो आप अशोका के पत्ते या पान के पत्ते भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि अभी देखिए ठंडा होता है तो पान के पत्ते भी सूखेंगे नहीं।
और इसके बाद देखिए चंदन से एक पात्र में हम स्वास्तिक बना लेंगे। और इसके बाद देखिए अब हम ज्वारों की स्थापना करेंगे। ज्वारों की जो स्थापना है वो पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप करना चाहें तो करें और ना करना चाहें तो ना भी करें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो देखिए गुप्त नवरात्रि में कोई भी मंत्र, किसी भी पूजा पाठ और किसी भी तरह का अगर हम अनुष्ठान करते हैं तो उसका जो फल है वो हमें बहुत शीघ्र मिलता है। क्योंकि देखिए उसका कारण ये है कि किसी भी पूजा पाठ का प्रचार प्रसार अगर हम करते हैं तो उसका फल कम हो जाता है। और गुप्त नवरात्रि में जो भी पूजा पाठ अनुष्ठान हम करते हैं तो उसे गुप्त तरीके से गोपनीय रखकर हम करते हैं, इसीलिए उसका फल हमें जल्दी मिलता है। तो यहाँ पर मैंने एक शुद्ध देसी घी की जोत स्थापित करके प्रज्वलित कर ली है और अब गंगा जल और फूल की सहायता से स्नान की भावना से हम सभी को जल का छींटा दे देंगे। और जिस प्रकार स्नान के बाद वस्त्र पहने जाते हैं ठीक उसी प्रकार से गणपति जी को वस्त्र की भावना से यहाँ मैंने कलावा अर्पित कर दिया है, माँ को यहाँ चुनरी भेंट कर दी है। और अब जो ज्वारों का कुंडा है तो उस पर भी हम कलावा अर्पित कर देंगे। और इसके बाद अब हम सभी का चंदन, रोली, अक्षत समर्पित करते हुए पूजन कर लेंगे। तो देखिए गुप्त नवरात्रि का ये जो पूजन है ये गुप्त तरीके से गोपनीय रखकर किया जाता है। तो आप चौकी ऐसी जगह लगाएं जहां बाहर से आने जाने वालों की नज़र उस पर ना पड़े और कोई किसी भी तरह की टोका-टाकी ना करे। तो इस प्रकार से यहाँ एक लाल गुलाब का फूल और दूब घास मैं गणपति जी को अर्पित कर दूंगी और माता को भी यहाँ लाल रंग के गुलाब मैं अर्पित कर रही हूँ। देखिए माता को जो है वो लाल रंग अति प्रिय है, तो लाल रंग के फूलों की व्यवस्था अगर बन जाए तो आप उन्हें ही अर्पित करें। तो देखिए जैसा कि मैंने बताया कि इस पूजा पाठ को ज़्यादा कोई देखे नहीं, रोक टोक ना करे। और देखिए अब आप बोलेंगे कि आपके परिवार में मेंबर्स हैं तो वो देखेंगे, तो देखिए अगर आप किसी चीज़ का अनुष्ठान कर रहे हैं, मंत्र जप कर रहे हैं, तो इतना तो उन्हें ज्ञात हो ही जाएगा कि आप किसी तरह की विशेष पूजा कर रहे हैं, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको बस इस बात का ध्यान रखना है कि जिस भी मंत्र का आप जप कर रहे हैं या जो भी मनोकामना से आप कर रहे हैं, वो मनोकामना, वो मंत्र और वो पाठ आप किसी और को ना बताएं, पूर्ण रूप से उसे गुप्त रखें। अपनी पूजा, अपनी साधना को किसी के साथ साझा ना करें। तो इस प्रकार से गणपति जी को हमने अलग से मिष्ठान का भोग रखा है और माता को मेवे, मिठाई और बताशे का भोग रख देंगे, साथ ही जल का प्रसाद भी रख देंगे। और अब मुख शुद्धि के लिए माँ को यहाँ पर पान, सुपारी और एक लौंग का जोड़ा और इलायची मैं अर्पित कर रही हूँ। आप जो लौंग अर्पित करेंगे माँ को उसको देख लें, पूरा फूल होना चाहिए, कहीं से भी फूल खंडित नहीं होना चाहिए। और अब इसके साथ ही कुछ दक्षिणा भी निकाल देंगे हम और एक छोटा सा हवन आपको ज़रूर करना है, ये कंपलसरी है। तो यहाँ पर एक गाय के गोबर का आपको उपला सेकना है और उस पर पाँच, सात, नौ, ग्यारह जितनी आपकी इच्छा हो उतनी आहुतियाँ दें।
और देखिए, गाय के गोबर का उपला ना मिले तो आप सूखे नारियल पर या कपूर पर भी ये हवन कर सकते हैं। और जो भी भोग प्रसाद आपने माँ को चढ़ाया है उसकी आहुति भी आप ज़रूर दें और इसके साथ घी की आहुतियाँ भी देते जाएं। और एक लौंग के जोड़े की साबुत होना चाहिए, जैसा कि मैंने बताया, लौंग जो भी आप पूजा में यूज़ करेंगे वो साबुत होना चाहिए। और एक इलायची के जोड़े की मुख शुद्धि के रूप में हम आहुति देंगे। और इसके साथ आप जो भी पाठ करना चाहें, दुर्गा सप्तशती का, दुर्गा कवच या दुर्गा स्तुति, जो भी पाठ आप करना चाहें वो पाठ कर लें। दुर्गा चालीसा पढ़ना चाहें तो वो पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये जो समय होता है ये सिद्धियों की प्राप्ति का होता है। तो आप अपनी मनोकामना के अनुसार पूजा पाठ करें। इसके साथ ही अब हम गणपति जी की, माता रानी की, ज्वारों की, कलश देव की सभी की प्रेम पूर्वक आरती उतार लेंगे। अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, तेरे ही गुण गाएं भारती हो मैया, हम सब उतारें माँ की आरती। तेरे भक्त जनों पे मैया भीड़ पड़ी है भारी, दानव दल पर टूट पड़ो माँ करके सिंह सवारी, सौ सौ सिंगों से तू बलशाली, अष्टभुजाओं वाली, दुखियों के दुखड़े निवारती। तो इस प्रकार से देखिए धूप दीप से आरती उतार लेंगे हम माता की और, और हाथ जोड़कर माता से क्षमा याचना कर लेंगे कि अगर हमसे किसी भी तरह की कोई भूल चूक हो गई हो तो माता हमें अपना बालक समझकर क्षमा करें। तो देखिए, बहुत से लोगों के मन में इस प्रकार की शंका होती है कि Gupt Navratri का पूजन गृहस्थ जन कर सकते हैं या नहीं। तो हाँ जी, बिल्कुल कर सकते हैं। बस कुछ चीज़ों का हमें ध्यान रखना होता है, जैसा कि मैंने वीडियो में बताया। और ये जो पूजन है इसे आप व्रत रहकर भी कर सकते हैं और बिना व्रत रहे भी। पर आप जब तक ये पूजन करेंगे आपको पूर्ण रूप से सात्विक रहना होगा, सात्विक भोजन करना होगा, ब्रह्मचर्य का पालन करना होगा। तो नियम जो हैं वो प्रकट नवरात्रि के और Gupt Navratri के सेम ही रहते हैं, बल्कि Gupt Navratri के कुछ दो चार नियम बढ़ ही जाते हैं। तो देखिए, जैसा कि मैंने बताया कि जिस भी मनोकामना से आप Gupt Navratri का पूजन कर रहे हैं तो जो ये समय है इसमें मनोकामना बहुत जल्दी पूर्ण हो जाती है। मनोकामना आपकी किसी भी तरह की हो, धन प्राप्ति को लेकर, संतान प्राप्ति के लिए या विवाह से संबंधित या किसी और भी संबंध में किसी भी तरह की कोई मनोकामना हो, बस आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। जैसे अधिक से अधिक संख्या में आप मंत्र जप करें, बड़े ही मन और श्रद्धा पवित्र भाव से पूजा आराधना करें, पूजा पाठ करें। और आप किस प्रकार से पूजा कर रहे हैं, किस मंत्र का जप कर रहे हैं, कौन सा पाठ कर रहे हैं, ये चीज़ें आप किसी से भी साझा ना करें, किसी को भी ना बताएं। अपनी जो पूजा है आपको अपने तक ही सीमित रखना है। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आए। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।